UTTARAKHAND में आम आदमी पार्टी के प्रदेश चुनाव प्रबंधन संयोजक दीपक बाली ने रुद्रपुर में कार्यकर्ताओं से मुलाकात की। रुद्रपुर शहर में आम आदमी पार्टी के कार्यकर्ताओं में उत्साह देखने को भी मिला है। आप पार्टी किस तरीके से चुनाव में उतरने वाली है, कितनी सीटों पर चुनाव प्रबंधन टिकट बंटवाकर आगे की योजना बनाएंगे। UTTARAKHAND में संगठन की मजबूती को लेकर कुमाऊं मंडल के ब्यूरो चीफ संदीप कुमार ने आम आदमी पार्टी चुनाव प्रबंधन समिति संयोजक दीपक बाली से खास बातचीत की है, आपको सुनाते हैं।
आम आदमी पार्टी के वरिष्ठ नेता, बल्कि मैं कहूं कि तो UTTARAKHAND में संस्थापक सदस्यों में से एक हैं दीपक बाली जी। दीपक सर, कैसे देखते हैं आज की भीड़ देखकर तो आपको काफी अच्छा लग रहा होगा?
बहुत अच्छा लग रहा है, क्योंकि मैं दस महीने पहले भी रुद्रपुर आया था एक प्रोग्राम में, और उसके बाद से जो आज जो काफिला बढ़ा है उससे मेरा उत्साह दुगना हो गया है। तो अच्छा महसूस होगा ही, क्योंकि लगातार कारवां बढ़ता चला जा रहा है, इसमें कोई दो राय नहीं है।
दीपक जी, लेकिन अभी भी अगर देखा जाए तो जब बात आती है कुमाऊं मंडल में तो काशीपुर मजबूत दिखता है आम आदमी पार्टी की तरफ से, उतनी गहमा गहमी अभी दूसरी विधानसभाओं में क्यों नहीं दिख पा रही है?
देखिए, ऐसा नहीं है। अभी मैं पिछले दो, अभी कुछ समय पहले, कुछ दिनों पहले बल्कि ये कहना चाहिए, सितारगंज में एक प्रोग्राम में था, कम से कम डेढ़ हज़ार की संख्या के साथ लोग वहाँ पर उन्होंने पार्टी ज्वाइन करी। उसके बाद नानकमता में प्रोग्राम करा, उसी दिन कार्यालय उद्घाटन था सिर्फ। आप देखते हैं CONGRESS भाजपा के कार्यालय उद्घाटन में कितने लोग होते हैं, और वहाँ पर कम से कम 600 से 700 लोग थे, जिसमें बहुत बड़ी संख्या में महिलाएं थीं। तो हर जगह पर लोग जुड़ रहे हैं और हर जगह पर आपको इसी तरह की भीड़ दिखाई देगी। मुझे ऐसा लगता है कि काशीपुर से जो आवाज़ चली है वो आप तक पहुँच रही है, बाकी जगहों की आवाज़ भी आपको सुनाई देगी अगर आप वहाँ जाएंगे, देखेंगे।
दीपक जी, अरविंद केजरीवाल जी का दौरा हल्द्वानी के लिए प्रस्तावित है, क्या कुछ कार्यक्रम रहेगा और किस तरह की घोषणाएं यहाँ पर भी हो सकती हैं?
देखिए, हमारे नेता ने जब DEHRADOON आए थे तो एक घोषणा जनता के लिए की थी, जिसमें 300 यूनिट बिजली मुफ्त गारंटी कार्ड की थी। तो ऐसा ही कुछ और जनता के लिए वो लेकर आ रहे हैं, जिसकी घोषणा 19 तारीख को हल्द्वानी में कार्यकर्ताओं के बीच में और आप जैसे मीडिया के बंधुओं के बीच में होगी और सबको सुनाई देगी दूर तक पूरे प्रदेश के अंदर।
दीपक जी, चलते चलते आखिरी सवाल करूंगा, 300 यूनिट बिजली फ्री देने के लिए आपने कहा, लेकिन मुद्दे तो बहुत सारे हैं, रोजगार का भी मुद्दा है, लोगों की कई तरह के अपने अपने मुद्दे हैं, लोग काफी बेरोजगार भी उस दौरान, तो आखिर फ्री वाला मुद्दा ही क्यों सबसे ज्यादा पहले आपने प्राथमिकता लिया?
मैं मैं आपसे यही कहना चाहता हूं कि पहले और बाद की बात नहीं है। अब दूसरी पार्टियों ने आज तक 20 साल में जिस तरीके से मैनिफेस्टो बनाया है, अगर मैं आपसे ही पूछता हूं तो आपने कभी उनके मैनिफेस्टो को पढ़ा भी नहीं होगा कि दो पेज बंद करके पकड़ा दिए, पता नहीं किधर गया वो। आम आदमी पार्टी का काम करने का तरीका बिल्कुल अलग है। अभी आपको 300 यूनिट सुनाई दिया है, अभी 19 तारीख का वेट कीजिए, फिर और वेट कीजिए, अभी चुनाव में समय है। एक एक हम लोग मुद्दों को सिर्फ बना दिया, कह दिया, उस पर नहीं चलते, जनता के बीच में जाते हैं। जिस तरीके से 300 यूनिट बिजली की घोषणा हमारे संयोजक माननीय अरविंद केजरीवाल जी वहां करके गए, उसके बाद कार्यकर्ता घर घर तक पहुंचा और उसने एक एक परिवार को बिजली गारंटी कार्ड दिया। ऐसा ही कुछ 19 तारीख को भी होने जा रहा है और मुद्दे वही रहेंगे जो इन लोगों से 20 साल में नहीं सुलझे हैं। स्वास्थ्य, शिक्षा, रोजगार, पलायन, इन्हीं मुद्दों पर बात होगी।
कर्नल कोठियाल जी के पास आपका दायित्व जो है UTTARAKHAND प्रदेश के अंदर काफी बड़ा और अहम माना जाता है, कितनी विधानसभा सीटों पर आप चुनाव लड़ोगे और कितनी मजबूती के साथ?
70 की 70 विधानसभाओं पर चुनाव लड़ेंगे और सरकार बनाएंगे, इतनी मजबूती से लड़ेंगे कि 2022 में आम आदमी पार्टी की सरकार बनाएंगे।
धन्यवाद।
पूरा विश्वास है, पूरा निर्णायक क्षमता के साथ में लगे हुए हैं, लेकिन अभी भी बहुत कुछ कोर कसर बाकी है। वो समय बताएगा कि किस तरह से अपना प्रबंधन ये मजबूती के साथ आगे लेकर के जाते हैं। अपने सहयोगी मनीष के साथ मैं संदीप कुमार, tv100 रुद्रपुर।